नमस्कार दोस्तों आज मैं आया हूँ चनकूरी राम लल्ला के ननिहाल और हमारे व्लाग में आपको देखने उपनी लगा प्यारा प्यारा देजारा तोशिल्या मातम मंदिर का अभी जिसका लोकारपन नवरात्र के पहले दिन हुआ है और मेरे शाहत है मेरे दोश मनोच मैं भाई नवही ने बाभी प्यारा प्यार ड्रोन शर्ट लिया है असलिक्षान तो अमाः माई वलग को इन तक जरूर्द देखने है नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्तों मिश्कुमार आज हम आई चुके हैं राम लड़ा के नैनिहाल यानि माता कौशिल्या की जन्म इस्थेभूर। ये दुनिया में भगवान राम की मा का इकलोता मंदिर है। यहां माता कौशिल्या का एक मात्र मंदिर जो रायपूर से लगभग 22 किलोमेटर की दूरी में चन्दपूरी नामत गाउं में इस्थेथ है। माता कौशिल्या के जन्म इस्थान की कारणी से राम लड़ा का नैनिहाल कहा जाता है। यहां सबसे पहले आते ही आपको प्रभुश्री राम के विशार एवं अदबुद मूर्ती का आपको दर्सन करने को मिल जायागा। यह जो मंदिर है जल से इंतलाप के बीच में इस्थीत है। यहां हर वर्स नौरात्र के पावन पर उपर हजारों शुरुधालू बड़े दूर दूर से मातक को शिल्य एवं प्रभुश्री राम के दर्सन के लिए आते ही। यहां नौरात्र में सुरुधालो द्वारा जूती कलस की स्थापनवी की जाती है। इमंदर विच आर दे जैमा जैमा पिंडिवाली आर दे जैमा। कौन सुहागन दिवा बाले आ मिर मैया। कौन सुहागन दिवा बाले आ मिर मैया। कौन जागेगा सारे रात मंदर विच आर दे जैमा। सच्चियां जोता वाले आर दे जैमा। कौन सुहागन दिवा बाले आर दे जैमा। कौन शिनल्या मात मंदिर के दाहिने और आपको शमुद्र मंथन जैसी प्रतिमाय तल आपके बीच में दिखाई देती है। वहीं लेप्ट साइड आपको प्रभु विष्णु में माता लच्मी जी की मूर्ति आपको दिखाई देती है। यहां और भी बहुत सारी मूर्तियां बनाई गई है। जो आप देख सकते हैं। जै पाहाणा बाली आरते जैना। जुग जुग जीवे तेरा जमुएदा राजा। जिस तेरा पवन बनाया मंदर विच्छ आरते जैमा। जैमा पवन वाली आरते जैमा। सिमर चरन तेरा प्यानो यश्गावे। जै जै स्री राम। हम लोग आज चुछल्या प्रशल्या माता का पूरा देजगर में सिर्फ लिख भूप हाक प्याहरा नहीं जा रहा आपको हमारे व्लॉब में देखने को मिला होगा तो हमारे वीडियो को लाइक कमेंट्ड आरते कि जरूर कर देजिए रहा कर दो कर दो कर दो दो हैं और शुदी है कर दो हुआ कर दो है